नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल इंग्लिश रोजी देव में। तो मित्रों, आप सभी हैं मेरे साथ में एक बड़ी अपडेट के साथ और यहाँ पर आज मैं दोस्तों आपको एक नहीं दो बड़ी खबरों से अवगत कराने वाला हूँ। दोस्तों, पहली खबर हमारी जुड़ी हुई है उनहत्तर हजार shikshak bharti से, जिसमें एक विज्ञप्ति जारी की गई है, तो उसे भी आपको बताने वाला हूं। और दूसरी बात है आपकी अड़सठ हजार पाँच सौ के जो अभ्यर्थी रहे हैं उनके लिए दोस्तों यहाँ पर बड़ी खुशखबरी है, बड़ी अपडेट है। तो दोनों बातें इस वीडियो के अंत तक मैं आपको बताऊंगा, इसलिए मेरे साथ में बने रहिएगा। तो आइए आपको ले चलता हूं इस महत्वपूर्ण जानकारी की तरफ। और इससे पहले आप सभी से निवेदन करूंगा कि प्लीज वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिए, ताकि ये जानकारी आपके अन्य साथियों तक भी पहुंच जाए। और चाहें तो टेलीग्राम का लिंक आपको नजर आ रहा होगा सामने स्क्रीन पर, आप चाहें तो उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे संबंधित पीडीएफ या संबंधित जानकारी मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं। तो अब आइए बात करते हैं आज की इस महत्वपूर्ण जानकारी को और आपको दिखा दें कि ये विज्ञप्ति जो जारी की गई है पहले उस पर बात कर लेते हैं। दोस्तों, ये विज्ञप्ति जुड़ी हुई है उनहत्तर हजार shikshak bharti के अभ्यर्थियों से। बात आपको बताना है तो समझा दें ये बात कि दोस्तों आपको समझना क्या है कि ये केवल और केवल आपकी जुड़ी हुई है आपके 28 और 29 जो तारीख में काउंसलिंग हुई थी, मतलब थर्ड काउंसलिंग जो हुई थी उसमें छह हज़ार छह सौ छियानवे अभ्यर्थियों से जुड़ी हुई जानकारी है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर एक बात बताने वाले हैं कि क्या है पूरा मामला, आइए समझते हैं। यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसका विषय और विषय क्या है, दिनांक 28 छः 2021 और 29 छः 2021 को आयोजित काउंसलिंग में अनुपस्थित अभ्यर्थियों के संबंध में। दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट है कि बहुत से अभ्यर्थी ऐसे थे जिन्होंने अपनी काउंसलिंग वो नहीं करा पाए और इसी वजह से एग्जामिनेशन पास करने के बावजूद उनका चयन नहीं हो पाया। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट है उन सभी के लिए जो भी ऐसे अभ्यर्थी हैं और आपको बताने वाले हैं पूरी जानकारी कि यहाँ पर आप शासनादेश संख्या देख सकते हैं, दिनांक सत्रह पाँच दो हज़ार इक्कीस द्वारा उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया में रिक्त पदों का चयन या नियुक्ति के आदेश के अनुपालन में आप द्वारा प्रेषित रिक्त पदों से में से पूर्व जो अनुसूचित जनजाति के रिक्त पदों को जोड़ते हुए यहाँ पर एनआईसी द्वारा चयन श्रेणी के आधार पर परीक्षा के उपरांत जो रिक्त पद छह हज़ार छह सौ छियानवे पद थे उनको विकसित सॉफ्टवेयर के माध्यम से अनंतिम चयन या जनपद आवंटन सूची जनपदवार श्रेणीवार प्राप्त कराया गया है। और जिसे परिषद की आपकी वेबसाइट ये UP basic edu board dot G O V dot in पर दोस्तों यहाँ प्रकाशित भी किया गया था। और आपको बता दें कि उसी संबंध में अट्ठाईस छः मतलब 28 जून और 29 जून को आपकी काउंसलिंग थर्ड काउंसलिंग करवाई गई थी। तो दोस्तों जानकारी क्या है, जानकारी ये है कि जो भी अभ्यर्थी आपकी उन थर्ड काउंसलिंग में अभ्यर्थी जो नहीं पहुंच पाए किन्हीं कारणों कोई भी कारण रहा हो जिनसे वो नहीं उसमें प्रतिभाग कर पाए, तो उन्हीं के लिए दोस्तों ये जानकारी है। एक नया नोटिस जारी किया गया है और यहाँ पर निर्देशित ये किया गया है कि आपको निर्देशित किया जाता है कि उपरोक्त के अनुसार केवल छह हज़ार छह सौ अनंतिम चयन या जनपद आवंटन सूची में सम्मिलित अभ्यर्थी जो किन्हीं कारणों से काउंसलिंग में अनुपस्थित थे को ही परिषद परिषद द्वारा दिए गए निर्देश एवं निर्गत सुसंगत शासनादेश में दिए गए निर्देशों के क्रम में नियमानुसार काउंसलिंग कराने के लिए यहाँ पर कार्रवाई सुनिश्चित करने की बात कही गई है। मतलब आपको एक बार और शासन की तरफ से मौका दिया जा रहा है कि यदि आप किन्हीं कारणों नहीं पहुंच पाए थे तो अब आप जाकर अपनी काउंसलिंग करा पाएंगे और आपका चयन भी हो जाएगा। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट आपके लिए थी। अब बात करते हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ अभ्यर्थियों के लिए क्या है उनके लिए खुशखबरी, चलिए आपको वो भी बता देते हैं। दोस्तों ये भी बड़ा एक मुद्दा है और आपको हम बता दें कि प्राथमिक स्कूलों के अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की उन सभी अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर बहुत बड़ी खुशखबरी है जिन्होंने दोस्तों पुनर्मूल्यांकन में जिनका चयन हुआ था, मतलब कुछ ऐसे अभ्यर्थी भी थे जिनका पुनर् मतलब पहले उनका सिलेक्शन नहीं हुआ था, लेकिन पुनर्मूल्यांकन होने के बाद में वो उत्तीर्ण पाए गए और लेकिन उनको अभी तक दोस्तों नियुक्ति नहीं मिल पाई है। तो दोस्तों उसी जो एक उसी प्रकरण में आपका यहाँ पर कोर्ट भी में केस भी चल रहा था, तो आपको बता दें कि कोर्ट की तरफ से ये आदेश दिया गया है कि ऐसे अभ्यर्थियों को यहाँ पर आप देखिए महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए कि 13 से यहाँ पर 19 अगस्त के बीच में आपके ऑनलाइन आवेदन के लिए आपकी वेबसाइट शुरू की जा रही है। आप देख सकते हैं बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा इसके लिए वेबसाइट शुरू कर रही है और परिषद ने कोर्ट के आदेश पर यह कदम उठाया है। तो दोस्तों ये बड़ी अपडेट थी आप दोनों भर्तियों से संबंधित। उम्मीद करता हूं कि मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद भी आई होगी। तो यदि आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर करें और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को टच करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि सारी महत्वपूर्ण जानकारियां मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं। तो प्लीज़ आप सभी से एक बार यही निवेदन है और वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी।